नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। अफगानिस्तान में तालिबानी सरकार बनाने की कोशिशें तेज हो चली हैं। तालिबान आज अफगानिस्तान में सरकार बनाने का दावा पेश कर सकता है। मुल्ला बरादर दोहा से कंधार पहुंच गया है। बरादर ही अफगानिस्तान का नया राष्ट्रपति हो सकता है। आपको बताते चले, तालिबान चीफ हैबतुल्ला अखुनजादा की जल्द ही अफगानिस्तान में दिखाई दे सकता है। हैबतुल्ला के किसी भी वक्त कंधार पहुंचने की संभावना जताई जा रही है। वैसे तो हैबतुल्ला, आपको बताते चले, तालिबान के सर्वेसर्वा हैं, लेकिन बरादर उसके राजनीतिक प्रमुख और सबसे अधिक जाना माना चेहरा माने जाते हैं। मुल्ला उमर से संबंध बरादर को सबसे सक्रिय रणनीतिकार माना जाता है। दो दशक तक चले युद्ध के बाद अमेरिका के सैनिकों की पूर्ण वापसी से दो सप्ताह पहले तालिबान ने पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद से पूरे अफगानिस्तान में अफरा तफरी का माहौल है। सभी देश अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से निकालने का प्रयास कर रहे हैं। अफगान नागरिक भी अपने भविष्य को चिंतित हैं देखकर और वे किसी भी दूसरे देश में शरण लेना चाहते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर दो लोगों ने आत्महत्या की कोशिश की। कोर्ट के गेट नंबर डी पर एक महिला और पुरुष ने खुद को आग लगा ली। इसके तुरंत बाद उन्हें पुलिस वैन से राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल पहुंचाया गया। दोनों 40 प्रतिशत तक झुलस गए थे। आत्मदाह करने वाली महिला ने यूपी के घोसी से सांसद अतुल राय के खिलाफ रेप का मुकदमा दर्ज कराया। वहीं पुरुष इस मामले का गवाह है। खुद को आग लगाने से पहले इन दोनों ने सोशल मीडिया पर लाइव किया था। इसमें महिला ने खुद को रेप पीड़िता बताया और कहा कि तमाम कोशिशों के बावजूद अब तक न्याय नहीं मिला। ये दोनों कोर्ट के अंदर घुसने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जरूरी पहचान पत्र नहीं होने के कारण सुरक्षाकर्मियों ने उन्हें अंदर जाने नहीं दिया। इसी बीच उन्होंने खुद को आग लगा ली। तो भारत ने एक दिन में वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड कायम कर लिया है। आपको बता दें चले, सरकार के मुताबिक सोमवार को देश में लगभग 88 लाख लोगों को कोरोना का टीका लगाया गया। यह अब तक का देश और दुनिया में एक दिन में हुआ सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन है। देश में अब तक लगभग 6 करोड़ डोज लगाकर उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा। सबसे कम सत्तर हजार डोज लक्षद्वीप में लगाई गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने मंगलवार को ट्वीट कर बताया कि भारत में दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन अभियान चलाया गया। इसके लिए आपको बताते चले, देशवासियों को बधाई भी दी गई। इतिहास में अब तक इतने बड़े स्तर पर वैक्सीनेशन दर्ज ही नहीं हुआ। तो कोटा के किशोरपुरा थाना क्षेत्र निवासी निखिल टेकवानी की हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया। तीन युवकों को गिरफ्तार किया गया है। युवकों ने मिलकर लूट के इरादे से, आपको बताते चले, माना जा रहा है कि मोबाइल देने के बहाने निखिल को बुलाया था, फिर उसको अगवा कर उसकी हत्या कर दी गई। हत्यारोपी ने दाढ़ देवी के जंगल में कार में आग लगाई थी। निखिल का शव कार से साढ़े तीन किलोमीटर दूर मिला। शव जला हुआ था। आरोपियों ने निखिल के पास से एप्पल का मोबाइल, सोने की चेन, अंगूठी, एप्पल की घड़ी समेत पांच लाख का सामान लूट लिया।
तो बाली थाना क्षेत्र के सेवाड़ी गाँव में घर के बाहर खेल रहे दो साल के मासूम को ट्रक चालक ने कुचल दिया है। हादसे में बच्चे की मौके पर ही मौत बताई जा रही है। मौके से भाग रहे ट्रक चालक को ग्रामीणों ने पकड़ा और पिटाई कर डाली। आपको बताते चले, हादसे के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, जिन्हें ग्रामीणों ने संभाल लिया है। पुलिस के अनुसार सेवाड़ी निवासी दो वर्षीय बालक चिराग पुत्र देवाराम मीणा मंगलवार को अपने घर के बाहर स्कूल के आगे खेल रहा था। इस दौरान तेज गति से आए ट्रक चालक ने लापरवाही के वाहन चलाते हुए मासूम को कुचल दिया, जिससे मासूम के मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई है। आपको बताते चले, ग्रामीणों ने ट्रक चालक को पकड़कर उसकी पिटाई कर दी, पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने ट्रक जब्त कर लिया है, शव परिजनों को सौंप दिया। राजगढ़ एसएचओ रहे विष्णुदत्त विश्नोई की खुदकुशी के 15 महीने बाद मंगलवार की रात बेटे लक्ष्य ने फांसी लगाकर जान दे दी है। आपको बताते चले, खुदकुशी की वजह सामने नहीं आई है क्योंकि बारहवीं के छात्र लक्ष्य ने कोई सुसाइड नोट नहीं लिखा। विश्नोई के खुदकुशी प्रकरण में विधायक पर आरोप लगने के कारण ये मामला चर्चा में रहा था। इसकी अभी तक आपको बताते चले सीबीआई जाँच जारी है और इसी के साथ साथ बीकानेर के खतुरिया कॉलोनी में बिश्नोई की पत्नी, बेटी और बेटे के साथ रह रही थी। आपको बताते चले, मंगलवार को ऑनलाइन क्लास के बाद शाम करीब साढ़े सात बजे लक्ष्य छत पर बने कमरे में गया। वहां बाथरूम में लगे हुक से फांसी का फंदा लगाकर आत्मदाह कर लिया। मंगलवार का व्रत खोलने के लिए घर वाले लक्ष्य को बुलाने कमरे में आए तो बाथरूम में उसका शव लटका मिला। आपको बताते चले, राजगढ़ थाने में एसएचओ रहे इंस्पेक्टर विष्णुदत्त ने पिछले साल 20 मई को थाने के क्वार्टर में ही आत्महत्या कर ली थी, जिसकी जांच जो है वो सीबीआई कर रही थी। और इस पूरे मामले के बाद आपको बताते चले, उनके बेटे की आत्महत्या की जानकारी मिलने पर पुलिस अधिकारी खतूरिया कॉलोनी स्थित निवास स्थान पर पहुंचे और पुलिस अब इस पूरे मामले की तहकीकात कर रही है। कुशीनगर के एक निजी विद्यालय के प्रबंधक पर उनके महिला स्टाफ द्वारा लगाए गए शारीरिक शोषण के आरोप के बाद पुलिस ने आज एफआईआर दर्ज कर ली है। कल महिला ने एसपी को प्रार्थना पत्र लिखा था। स्कूल में अश्लील हरकत और शारीरिक शोषण करने का आरोप लगाया था। साथ ही सैलरी मांगने पर प्रबंधक ने फोन पर भद्दी युवती को गालियां दी थी, जिसको महिला अध्यापिका ने अपने फोन में रिकॉर्ड कर लिया था। कल दोपहर भाई के साथ महिला अध्यापिका पुलिस जो अधीक्षक से मिलकर लिखित शिकायत महिला अध्यापिका ने दर्ज करा दी है और उसके बाद एसपी ने इस पूरे मामले की जांच सीओ सदर से कराई। छात्रा ने गालीबाज और अय्याश प्रबंधक पर आपको बताते चलें एफआईआर जो है वो दर्ज करवा दी है।
और यहाँ पर आपको यही बताते चले कि तत्काल गिरफ्तारी की मांग पीड़िता ने की है। छात्रों ने स्कूल प्रबंधक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। छात्रों का धरना अभी भी जारी है।